जय श्री राधे हर महादेव। मेरे ब्यूटीफुल डिवाइंस, कैसे आप सभी लोग? मैं हूं पूजा त्यागी और स्वागत करती हूं आज की रिलेशनशिप रीडिंग में आप सभी लोगों का। आपके पार्टनर की ताज़ी ताज़ी भावनाएं चेक करेंगे, वो क्या महसूस कर रहे हैं आपके लिए, उनकी करंट भावनाएं क्या हैं, नेक्स्ट एक्शन क्या ले सकते हैं, सब चेक करूंगी। ओके, आपको रीडिंग के समय रहना है बिल्कुल बिल्कुल पॉजिटिव और कोई भी आपको ग्रज नहीं रखना है, बहुत ही पॉजिटिव होकर रीडिंग को एक्सेप्ट कीजिएगा। ऑल राइट, चलिए तीन लंबी गहरी सांस लीजिए, पार्टनर का नाम मन में तीन बार बोलिए। आज दो डिविनेशन टूल्स का यूज करने वाली हूँ, candle wax plus the tarot cards. All right, ताकि हम फुल डेप्थ इंसाइट्स आपके रिलेशनशिप की देख सकें। All right, I am getting the Ace of Cups, that's the first card. I am getting the Page of Swords. उसके बाद मुझे मिल रहा है Temperance. Then I am getting Ace of Wands. उसके बाद आ रहा है the World. Okay, then I am getting the Chariot. All right, then I am getting the Seven of Cups and the bottom of the deck check कर लेते हैं, which is the Knight of Cups. All right, चलिए candle wax reading start करती हूँ। देखते हैं candle wax से हमें और क्या जानकारी आपके रिलेशनशिप के लिए मिल रही है। Okay, all right, Radhe Radhe, ओम नमः शिवाय। Let's start. Okay, देखो आपके जो पर्सन हैं, आपके जो पार्टनर हैं, ये पर्सन मुझे काफी डिटरमिन्ड, काफी हेड स्ट्रॉन्ग और काफी ईगोइस्टिक दिखाई दे रहा है। ओके, बहुत जल्दी ना ये किसी से कनेक्शन बनाते नहीं हैं और अगर बना लें और उसके बाद उस पर्सन से इनका कनेक्शन किसी वजह से टूट जाए तो इनको वो रिकंसिलेशन और रीयूनियन करने में जो आ, समझौता करना होता है ना, उसमें इनको बड़ी पीड़ा होती है, क्योंकि ये पर्सन झुकने वाले नहीं है। ये पर्सन इस तरह के इंसान हैं जो अपनी बात को सबसे ऊपर रखते हैं। It is more like my way और हाईवे। अगर आप इनकी बात ना माने, और आपके रिलेशनशिप में ये बहुत बार हुआ होगा, अगर आप इनकी बात ना माने तो ये पर्सन फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, आपके पार्टनर जिटरी हो जाते हैं, इनको अच्छा नहीं लगता अगर आप इनको चैलेंज करें। ना ही इन्हें ये अच्छा लगता है कि आप इनसे ज्यादा सवाल जवाब करें, क्योंकि जो ईगोइस्टिक इंसान होता है वो सवाल जवाब में, कन्फ्रंटेशंस में पढ़ के पढ़ना नहीं चाहता। That is not this person's comfort zone. तो जहां आप सवाल करते हैं, जहां आप अपनी भावनाएं व्यक्त करते हैं, जहां आप थोड़े इमोशनल होते हैं, जहां आप चाहते हैं कि ये पर्सन आपके पास आए, आपके साथ टीम बनाए, आपकी बात समझे, वहीं ये पर्सन फिर दूर दूर हो जाते हैं आपसे, या तो ब्लॉक कर देंगे, या तो गुस्सा हो जाएंगे, या तो लड़ाई बहुत समय तक चलेगी। क्योंकि मुझे वैक्स फैलता हुआ, दूर दूर जाता हुआ दिख रहा है, हर बूंद एक दूसरे से सेपरेट होती हुई मुझे दिख रही है, यानी कि पर्सन डिटैचमेंट को शो करते हैं अगर इनसे आप ज्यादा सवाल जवाब करें तो। बिल्कुल या तो आपको ब्लॉक कर देंगे या आपसे ऐसी कटु वाणी में बात करेंगे कि आपका दिल टूट। ये पर्सन आपके पास ऑफर लेके आना चाहते हैं, ये पर्सन आपके पास अपने मन की बात कहना चाहते हैं, जितनी भी मिसअंडरस्टैंडिंग है क्लियर करना चाहते हैं, पर मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो इनकी ईगो है, इनका जो अहम है, इन्हें पीछे रोकता है।
ऐसा भी लग रहा है कि आपके पार्टनर बहुत इम्पल्सिव हैं। इस वक्त आपको वो इस रिश्ते की कंडीशन के लिए जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। ये पर्सन आपको मिस भी कर रहे हैं बहुत ज़्यादा इस वक्त, बहुत मिस कर रहे हैं ये आपको, और क्योंकि मिस कर रहे हैं और फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं तो एट the same time ये आपको ही जिम्मेदार ठहरा रहे हैं कि आपकी वजह से कहीं ना कहीं रिश्ते में ये प्रॉब्लम आई है। तो थोड़ी विक्टिम मेंटालिटी लग रही है इस टाइम पर्सन की। वो अपनी गलती को उतना ज़्यादा कंसिडर या एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। इनको लगता है कि अगर आप थोड़ी और कोशिश करते तो शायद ये स्थिति नहीं आती। बहुत ज़्यादा सोचा है इन्होंने आपके बारे में, बहुत मिस किया इन्होंने आपको। इस पर्सन के लिए बैलेंस करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है लाइफ को आपके बिना। ऐसा लग रहा है कि पर्सन आपके बिना बहुत ही लॉस्ट फील कर रहे हैं। ओके, और पता है क्यों कर रहे हैं ये इतना लॉस्ट फील? ये लॉस्ट फील इसलिए कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं ना आप इनके मैप थे, कहीं ना कहीं ना आप इनके एंकर थे, कहीं ना कहीं आप इनको सही रास्ते पे ले जाया करते थे जब ये भटक जाते थे। और कुछ ओपिनियन लेनी होती थी, कुछ पूछना होता था तो आप इनके गो टू पर्सन भी थे। दिन में कई कई बार आपको कॉल आता था इस पर्सन का, और अब वो कनेक्शन नहीं है तो ये पर्सन काफी मिस कर रहे हैं, काफी अनएंकर्ड फील कर रहे हैं, अनहिंज्ड फील कर रहे हैं आपके बिना। ओके, ऐसा भी लग रहा है कि पर्सन ने आपसे कुछ ऐसी बातें भी बोली हैं जो कहीं ना कहीं आपकी डिग्निटी को, आपके आत्मसम्मान को भी उन्होंने हर्ट किया है। अगर ऐसा है तो ज़रूर मुझे बताइएगा। और ये जो भावना है ना, ये जो फीलिंग है, इसको आप अभी तक भी कैरी कर रहे हो, आप उस पल को भूल नहीं पा रहे हो जब इस पर्सन ने आपसे वो कड़वी बातें की थी, क्योंकि थोड़ा ज़्यादा ही इन्होंने ये बात बोल दी थी और आपके पार्टनर को इस बात का अंदाज़ा है कि इन्होंने इस बार बैलेंस नहीं बनाया, इनको बैलेंस बना के चलना चाहिए था, इन्होंने थोड़ा ज़्यादा ही कर दिया आपके पास। तो this person knows that इन्होंने थोड़ा ज़्यादा ही आपको इस वक्त हर्ट कर दिया है। ऐसा नहीं है कि इनको पता नहीं है, कि इनको समझ नहीं है इस चीज़ की। ओके, सॉरी भी कहीं ना कहीं कहना चाहते हैं आपसे, मन से तो सॉरी फील कर रहे हैं, um, आप तक एक सॉरी की एनर्जी पहुंचाना चाहते हैं, um, क्योंकि मैं वो पिक कर पा रही हूँ क्योंकि पर्सन काफ़ी गिल्टी महसूस कर रहे हैं आपको लेके। एस ऑफ कप्स का कार्ड है और ए, जो candle wax की भी एनर्जीज हैं वो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में इस पर्सन का कंपैशन दिखाती हैं, आपकी फीलिंग्स दिखाती हैं और एक एक नया शुरुआत, एक नया रास्ता खुलता हुआ दिखाती है इस रिश्ते में आपका और उनके बीच में। ओके, आप दोनों के बीच में एक नया ब्रिज भी दिखाती है ये एनर्जी। ऑल राइट, क्योंकि एस के एक कार्ड नहीं है व्यूअर, एस के दो दो कार्ड्स हैं। ओके, और आ, यहाँ पे जब एस आता है तो यानी कि न्यू बिगनिंग, नई शुरुआत, डिजायर, भावना आप तक पहुँचने की, आपको फील करने की, आपके पास जाके अपने भावना को एक्सप्रेस करने की, इन सभी चीजों की एक नई डिजायर आपके पर्सन के अंदर इस वक्त आ रही है।
आने वाले समय में क्या हो सकता है इनका एक्शन आपके लिए, ये भी चेक कर लेते हैं। देखो, आने वाले समय में ये जो आपके बीच में पिछली बातचीत हुई थी या पिछला जो आपके बीच में एक वार्तालाप हुई थी ना व्यूअर, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो अधूरी रह गई, क्योंकि शायद लड़ाई हो गई होगी तो उसका कुछ निष्कर्ष नहीं निकला, राइट। उस बात को आपके पार्टनर कंप्लीट करना चाहते हैं, उस बा, उस बात का वो कुछ निष्कर्ष, कुछ कंक्लूजन निकालना चाहते हैं। ऐसा लग रहा है कि वो बात क्योंकि खत्म नहीं हुई तो वो बात इनके मन में घर कर गई है और ये अभी भी वहीं अटके हैं जहां पे वो बात रुकी थी। शायद आप भी। तो जो आपके पार्टनर हैं इस चीज को आपके साथ मिलके, इस चीज को आपके साथ बात करके, कनेक्ट करके उस चीज को खत्म करना चाहते हैं, कंप्लीट करना चाहते हैं, बेसिकली कंक्लूड करना चाहते हैं, ओके। और बहुत ही होलनेस के साथ, बहुत ही एक्सेप्टेंस के साथ करना चाहते हैं। हो सकता है ये आपके लिए पर्सन ट्रैवल भी करें। अगर आप लोग अलग-अलग सिटीज में रहते हो तो मोस्ट प्रोबेबली ये पर्सन आपके लिए ट्रैवल करने के लिए भी इस वक्त महसूस कर रहा है। इनका मन कर रहा है कि बस मैं एकदम उड़ के पहुंच जाऊं। तो एक ट्रैवल ये आपके लिए कर सकते हैं। एक तो होता है ट्रैवल करना, एक होता है किसी पर्पस से आपके लिए स्पेसिफिकली ट्रैवल करना, ओके। तो ये इस चीज को सॉर्ट आउट करने के लिए, फुलफिल करने के लिए, इस गोल को अटेन करने के लिए कि आपके साथ मिलकर बातचीत करना चाहते हैं, this person can travel and that can come to you as a surprise. ये आपकी तरफ सरप्राइज की तरह आ सकता है पूर्णतः, आपको पता भी ना हो। हो सकता है ये पर्सन पहुंचने के बाद आपको ये चीज बताएं कि आपको पता भी ना हो कि ये आने वाले हैं, okay? क्योंकि बहुत सारी पॉजिटिव, बहुत सारी न्यू बिगनिंग एनर्जीज, ऐसी एनर्जीज जो इस पर्सन ने जैसे कि ठान लिया है कि इनको चीजों को ठीक करना है, ओके? अगर आप रिकंसिलेशन चाह रहे हो ना, और अगर आप चाहते हो कि पर्सन की तरफ से एफर्ट आए, तो उस रीडिंग को क्लेम जरूर करना। ऑलराइट, कोई भी स्थिति हो, जब समय बदलता है, जब पर्सन की एनर्जीज चेंज होती हैं, तो मुश्किल से मुश्किल चीज संभव हो जाती है। तो आप जरूर इसको क्लेम कीजिएगा। आपके पार्टनर आपको जब जो समय इनके पास खाली होता है, जब ये अकेले में होते हैं, तब सबसे ज्यादा आपको मिस करते हैं। इस टाइम ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर अकेले हैं। इस टाइम ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर के पास ना कोई है नहीं, तो ये पर्सन अकेले हैं और आप पे पूरा फोकस है इनका, कि पूरी एनर्जी है इनकी। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपके पार्टनर ने पास्ट में या तो अपनी फैमिली के लिए या फिर अपने किसी और प्रायोरिटी के लिए आपको निग्लेक्ट किया है काफी, ओके, अपने किसी रिलेशनशिप के लिए आपने, इन्होंने अपना और आपका रिश्ता कहीं ना कहीं सैक्रिफाइस कर दिया, आपको वो अटेंशन नहीं दी इन्होंने जो आप चाहते थे, और आप अपना पूरा का पूरा राइट चाहते थे जो आप डिजर्व करते हो, लेकिन वो इन्होंने कहीं ना कहीं आपको नहीं दिया। तो जब भी आपकी बात आई तो कहीं ना कहीं आपको उन्होंने प्रायोरिटी पे नीचे पहुंचा दिया और उस इंसान की नीड्स को केटर किया जो मे बी इनके फैमिली मेंबर्स हैं या इनका काम है, तो आप कहीं ना कहीं निग्लेक्ट किए गए हो, ओके। ये एनर्जीज मुझे आपके अंदर भी बहुत ज्यादा रॉ और अलाइव लग रही हैं कि आपके मन में ये बात अभी भी आपको बहुत चुभती है। इनफैक्ट जो लोग स्टेबल रिश्ते में भी हो ना, आप लोग भी ये कहीं ना कहीं फील करते हो कि आप कभी कभी निग्लेक्ट हो जाते हो। बताना मुझे अगर ऐसा है तो, क्योंकि मैं तो यही पिक कर पा रही हूँ कि आप एट टाइम्स पर्सन द्वारा निग्लेक्ट कर दिए जाते हो, ठीक है। और इस चीज के बारे में भी इन्होंने सोचा है कि ये ऐसा करते हैं, गिल्टी जरूर फील कर रहे हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जब वाकई में वो बात होती है, जब वाकई में स्थिति होती है ना, तो वो फिर से उसको रिपीटेड बिहेवियर को करते हैं कि बार बार ऐसा होता है, ओके। लेकिन फिर भी पार्टनर ने इस बारे में सोचा है, इस बात को थॉट दिया है। पहले ये क्या करते थे ना, पहले ये इस चीज को एक्नॉलेज नहीं करते थे, आपकी भावनाओं को, आपकी जो फीलिंग्स हैं और आप कैसा महसूस कर रहे हो। लेकिन अभी इनको ऐसा लग रहा है कि यार मैंने ना अपने पार्टनर के साथ वाकई में गलत किया है। ये वो हर बात याद कर रहे हैं जो उन्होंने आपके साथ गलत की है, ठीक है। तो मुझे पार्टनर की एनर्जीज मिल रही हैं बहुत ही ज्यादा रिपेंटिंग, रिपेंट करते हुए गिल्ट की, और आपको ब्लेम भी कर रहे हैं। ये ऐसी बात नहीं है कि सब सारा का सारा ब्लेम खुद पे ले रहे हैं कि मेरी ही गलती है, लेकिन हाँ अपनी उन बातों को तो याद कर रहे हैं जो बहुत ज्यादा जिन चीज, चीजों ने रिलेशनशिप को हार्म किया है, okay. But again I see a positive action from this person in the future coming towards you. आपके लिए ट्रैवल कर सकते हैं, आपके लिए गिफ्ट भेज सकते हैं, आपके लिए पूरा दिल खोल के रख सकते हैं। एक बड़ा सा लंबा सा मैसेज आ सकता है आपके फ़ोन में इनकी तरफ से, एक बहुत प्यारा सा स्टेटस आ सकता है इनकी तरफ से आपके लिए। बहुत नई नई एनर्जीज मुझे दिखाई दे रही हैं, क्लेम कर लेना, बहुत प्यारी प्यारी एनर्जीज हैं जो इनकी मिसिंग एनर्जीज हैं आपके लिए, ठीक है। अब मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए जय जय श्री राधे राधे।